हेलो फ्रेंग्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी वेट लूज मेजिकल रेसिपी के बारे में जिसको जब से मैंने एक टाइम अपने मिल में सामिल किया है तब से मेरे वेट कम होने में के अमेजिंग रिजल्ट है चले शुरू करते हैं मैं आपको बताती हूँ यह देखिए मैंने एक कटोरी दल्या लिया है लेकिन यह दल्या वीट दल्या नहीं है यह दल्या जो का दल्या जिसको हम बारले दल्या भी बोलते हैं यह मैंने पतंजली कर लिया है आप किसी भी ब्रांट कर ले सकते हैं इसको म बनाने के लिए आप अपनी मन पसंद सब्जिया जो आपको पसंद हो सिमला मिर्च, प्याज, बेबी कैरट लिया है, बीन्स ली है, टमाटर लिया है और हरी मिर्ची लिये, इन सब्जियों में से जो सब्जिय आपको पसंद नहीं है तो आप अवोईड भी कर सकते हो, मुझे आपको पता है, डाइजेशन के लिए कितना अच्छा है, अब इसमें मैंने डाला है, थोड़ा सा जीरा, अब इसमें मैं साई सब्जिया, तक हमारी सब्जी प्राई हो रही है तो नहीं के लिए, तब तक मैं आपसे जलिय के बारे में कुछ और के लिए, इस जलिया में 0% होता है, और 100% 5% होता है, जब हाईगर हमारी बोडी में हम खाते हैं, तो हूँ हमारा बेज बटाने में बेहद हैल्ट करता है, अब हमारी सब्जियां सोडी बुन गई है, अब इसमे मैंने नमक डाला है, स्वाजन सा, मिल्च मेहनिस में पहले हरी एड़ कर दी थी, तो इसमें सोडी भी जोड नहीं डाली है, बिएखिया, इसके बार, इसमें अपना दलिया एड़ किया है, और जितना दलिया लिया है, उसका डगल पानी एड़ किया है, अब हमें अपनी गैस को सिंफलेम पे करके, इसको 10-12 मिनट के लिए पकने देना है, किसी भी बड़तल से प्लेट वगेरा से डखके, आप चाहें तो इसको कुकर में भी बना सकते हैं, मैंने इसको कडाई में रिनाया है, आप इसको 10 मिनट के लिए पकना छोड देती है, देखिये, 10 मिनट बाद हमारा दलिया बनके रेड़ी है, अगर आप सच में अपना बे या दो पेर, लंच में, आप एक महीने के अंदर कम से कम चार पास किलो वेट बूज कर सकते हैं, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, तो प्लीज इसे लाइक, सस्क्राइब और शेयर करना ना मिलेगा, ये ऐसी वेट लूज रेसिपी है, इसको आप अपनी डाइट में एक टाइम जुरूर सामिल करें, आप देखी रहे हैं मेरी दोनों फोटोज में, कितना डिफ्रेंस है, विदाउट जीम, विदाउट योगा, जब मैं अपना 20-25 केजी वेट लूज कर सकती हूँ, तो आप भी कर सकते हैं, इनी छोटी-छोटी हेल्थ रिक्ट्स के मेरी विडियो देखने के लिए, थैंक यू